Welcome to our Fictus Medical Channel. Today we are now sharing Cervical Radiculopathy Cervical Harness and Disc एह Harness and Dicts और Radiculopathy क्या होता है? Radiculopathy में हम लोग बोलते हैं Pinch Nård Nård Brut जब Pinch हो जाते हैं और एह Harniated Dicts होने के बवजूत हम लोगों का और Nård Brut में Compression आ जाते हैं दोनों का Symptoms एक बड़ावर नहीं है मगर नजदिक का कोई मील है दोनों में से हम लोगों का एक अपर हैंस में अपर लिम्स में एफेक्ट आ जाते हैं तो पहरे देखिए यह सर्वीकल में हम लोगों का साथ बोगाड़िदा है एक दो तीन चार पांच छेए साथ यह हम लोग जब सर को सा कामने गुषा हैं इसे मअनि हैं अईसे घुचा कि हम लोग पड़ते हैं कुछ काम करते हैं तब इसके उपर ज्यादा से ज्यादा प्रेशर आते हैं मगर C4 से लेकर C7 तक ज्यादा से यादा प्रेशर आए इसके बावद्यूत में हमारा ये भाटिवडा का थोड़ा सा check ह यह भटिवला का थोड़ा सा change हो यह जी दिरे दिरे बढ़ते हैं और नाटवडूट में उसके साथ हम लोग कुछ एक्सरसाइज भी कर सकते हैं तो पहले आज हम लोग आपको एक्सरसाइज दिखाएं वेटिए आप सिधा होके पहले देखिए कैसा एक्सरसाइज होते हैं ये सब रेडियूस करें ये साइज से हमारा मीडियाल नार्व जाते हैं कि हमोग धाट से मिसाे जाते हैंि असे धाट से मिस्वां जाते हैं कि मेडा मैं यह सब मसल्भथ को तुर्दा एक्शान रहे गाएगए ऑसके बाद चंज की ले कि यहाथ का सिप साइट का चेंज हो इसमे क्या हुआ अभी इसका रेडियालन और प्रेडियालन aur अनलान अपने के उपार स्ट्रेचिंग आदी तो ए एक्सन करफी रेडियालीस फ्लेकसर करफी रेडियालीस एक्सर डिगी टोनम कंमैयूनिस। बेकियो रेडियालिस यह सब का और अल्ला का भी यह सब मस्ल का भी स्ट्रेचिंग होने से इसका जो पेन इसका जो बाइटिंग पेन और सब रिडियूस है इसके बाद इसके बाद इसके बाद से फोल्ड होके इसका भी स्टेचिंग होता है यह सब मसल का भी स्टेचिंग होता है अगर यह सब एक्सरसाइज हम ठीक से करें तब भी हमारा सर का गड़न का ओ जो मसल है कैपिडिस लॉंगर्स इक्टास कैपिडिस एंटिडियोर स्टानोक्राइडो मस्क्राइड सभी का फ्रेक्शन एक्स्टेंशन बढ़ते हैं नमबर फोर एक्सरसाइज में आजाए इसमें इसमें क्या होता है इसमें यह पूरा स्ट्रेचिंग होता है कहां से स्ट्रेचिंग होता है यह सेरेटरस एंटिडियोर से स्ट्रेचिंग होता है सेरेटरस एंटिडियोर के साथ किस किस का संबन्द है इधर पेक्ट्रॉलिस मेजर इधर ट्राइसेप इधर आपको माल ये लैटिस माट यूर्सी ये इसके अंदर जो है तिरिस मेजोर एंट्यूर्स माइनोर इसके बावजूर इसके साथ भी हाए बाईसेप बेकिली, ट्राइसेप बेकिली, बेकियो रेडियालिस, बेकियो आनलालिस सबी का अगर ये सब मसल में हम लोगों को extension का कुप problem हो जाए तो ऐसा वाला exercise हम लोग movement में भी कर सकते हैं हम लोग ऐसे static करते हैं अगर ये सब exercise हम लोग ठिक से करते रहें तो हमारा ये गर्दन वाला जो problem है अज जहां से हमारा एकड़ डिस्टाल फैलेंजेस तक डिस्टाल होते हैं ये से हम reduce मेले इससे छुटकड़ा मेने एक लिए हम लोगों को हर दीन ये exercise कम से कम 15 से 20 बार करके 3 से 4 बार करना चाहिए अगर कम से कम 50 से 60 बार करना चाहिए अगर एक्सेसाइज हम लोग ठीक से करें तो ये वाला पेंट जल्दी हिल्यूस हो जाएगा और ये एरिया का पुरा मसूल का strengthening हो अगर इसका मसूल का strengthening नहीं होगा तो ये प्रॉब्लेम आप लोगों को बढ़ती जाएंगा एक दिन ऐ अगर ये सब एक्सेसाइज आपका फ्रीहंट एक्सेसाइल है ज्यादा से यादा प्रॉब्लेम नहीं आएगा तो आप लोग का अगर कुछ प्रॉब्लेम है तो आप लोग कंसल्ट कर दिजिएगा हमारा फून नमबर में ये बोलके आज के लिए हम लोग सुप्तिच जात सुप्तिए झारा प्रॉब्लेम